हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके सामने क्वेश्चन है कि उनचास एम स्क्वायर प्लस एक सौ चालीस एम एन प्लस सौ एन स्क्वायर, इसका फ्रेंड आपको गुणनखंड करना है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार के सवाल का गुणनखंड करना अभी तक आप नहीं पढ़े होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तक नहीं पढ़े हैं तो इसको आपको एक सिंपल तरीका से बताएंगे कि आप एक मिनट में इस क्वेश्चन को कैसे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसको लगाने से पहले आपको एक चीज़ बताते, उसे आप याद रखिएगा। देखिए क्या होता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर इजकल टू कितना होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है। A square plus B square plus two A B. देखिए ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला होता है, आप सभी को याद होगा, अभी तक नहीं याद है तो इसको याद कर लीजिएगा। देखिए इसी चीज़ को हम इसे पलट के ऐसे भी लिख सकते हैं, A square plus two A B plus B square equal to A plus B को होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, कोई अंतर प्लस में हम इधर उधर लिख सकते हैं, कोई अंतर नहीं होता, ये आपको बात पता होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, इसको कैसे गुणनखंड करेंगे, तो फ्रेंड्स वीडियो में लास्ट तक बने रहें, इसका आपको पहचान भी बताएंगे, कैसे देख के आप पहचान लेंगे कि ये ए प्लस बी को होल स्क्वायर का फार्मूले के रूप में ही ये क्वेश्चन है, तो लास्ट में बने रहिए। देखिए अब क्या करते हैं फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन दिया है फोर्टी नाइन यानी कि उनचास एम स्क्वायर प्लस एक सौ चालीस एम एन प्लस सौ एन स्क्वायर। इसमें क्या करते हैं फ्रेंड्स कि आप ध्यान दीजिएगा कि, कि देखिए उनचास एम स्क्वायर जो है ये देखिए सात का स्क्वायर है, यानी सात के स्क्वायर का मतलब इसको कितना लिख सकते हैं, सात एम का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। सात सत्तर उनचास एम स्क्वायर आ जाएगा, मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब क्या करते हैं, एक सौ चालीस जो यहाँ पे लिखा है, एक सौ चालीस का यहाँ पे छोड़ देते हैं, यहाँ प्लस है तो प्लस रहने दीजिए, एक सौ चालीस को छोड़िए। अब चलिए यहाँ पे आइए, यहाँ पे सौ एन स्क्वायर है तो ये दस का स्क्वायर होता है, दस एन का होल स्क्वायर कर सकते हैं, हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करना है कि एक सौ चालीस एम एन है, अब एक सौ चालीस एम एन को अभी रहने दीजिए। देखिए ये क्या होता है कि इसको मान लीजिए कि ए का मान है और इस पूरे को मानिए कि बी का मान है, ठीक है। अब क्या करते हैं कि बीच वाले पद को टू ए बी के रूप में हल करते हैं और देखते हैं एक सौ चालीस आता है कि नहीं, और एक सौ चालीस एम एन साथ में आना चाहिए। तो देखिए टू ए बी का मतलब होता है टू, देखिए ए का मतलब हुआ सेवन एम और बी का मतलब हुआ टेन एम, ठीक है। देखिए अब इसको इसी तरह लिखिए, क्या है कि सात एम का होल स्क्वायर यानी कि ए का मान ये है प्लस, इसको हल कीजिए सात दूना के चौदह कितना होगा एक सौ चालीस एम एन प्लस ये दस एन का होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए हल करने के बाद हमें टू ए बी के रूप में जब तोड़े हैं तो एक सौ चालीस एम एन आया है, जो कि यहाँ पे एक सौ चालीस एम एन है। तो जब एक सौ चालीस एक सौ चालीस एम एन सेम है तो इसका मतलब हो गया कि ये जो है ए स्क्वायर का मान है, ठीक है, प्लस ये जो है टू ए बी यानी टू गुणे ए गुणे ये बी का मान है प्लस ये कितना का बी स्क्वायर का मान है। तो फ्रेंड्स अभी ऊपर आपको फार्मूला बताया है कि A square plus two A B plus B square क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी को होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम इसकी जगह पे ए प्लस बी को होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी को होल स्क्वायर का मतलब, मतलब कितना, देखिए ए प्लस बी को होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और इसी चीज़ को हम ए बराबर कितना माने सेवन एम, तो अंदर लिख दिए ये सेवन एम प्लस यानी सात एम, और बी का मान कितना है माने हैं दस एम, तो दस एम लिखिए, इसका होल स्क्वायर कर दीजिए। यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए इसका पहचान क्या है, पहचान इस सवाल का यही है फ्रेंड्स कि आपको जब क्वेश्चन देगा या चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में हो, हमेशा पहचान क्या होगा कि इसमें दो पद जो होते हैं स्क्वायर में होंगे। जैसे सेवा उनचास एम स्क्वायर है और सौ का एन स्क्वायर है, हमेशा दो पद चाहे प्लस में या माइनस में हो, लेकिन ये दोनों पद हमेशा क्या होंगे, कोई कहीं भी ना कहीं पे ये दोनों पद क्या होंगे स्क्वायर में होंगे, तभी ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लगेगा या ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला ये सवाल लगेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.